Hello everyone, welcome back to desi kitchen with Nilisha jain. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ instant idli aur sambhar की रेसिपी, जो कि आप इंस्टेंटली बनाकर तैयार कर सकते हैं और फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Instant suji ki idli बनाने के लिए मैंने ले लिया है हाफ़ के जी सूजी। सूजी को एक बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। नमक के साथ ही चीनी ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच जितनी। खूब सारी राई ऐड करेंगे। तो इस तरीके से आप Instant suji ki idli बना सकते हैं गाइस। अच्छे से मिक्सअप करने के बाद ना हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दही ऐड करेंगे। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप छाछ भी ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से दही को ऐड करने से ना आप इंस्टेंटली इडली बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए बैटर जो है हमने तैयार कर लिया है, पर अभी ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी भी ऐड करेंगे और बैटर को स्मूथ से बनाकर तैयार करेंगे इस तरीके से। और आप देख सकते हैं गाइस इसकी कंसिस्टेंसी अभी काफ़ी गाढ़ी है। सूजी की आदत होती है कि ये पानी अच्छे से एब्जॉर्ब करता है, तो हम इसको इस तरीके से थोड़ा सा पानी और डालकर मिक्स कर लेंगे और ढककर 10 से 15 मिनट के लिए साइड रख देंगे, जिससे कि सूजी का जो दाना है अच्छे से फूल जाएगा। उसके बाद हम इडली बनाकर तैयार करेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इस तरीके से हमें बैटर की कंसिस्टेंसी रखनी है। और ये देखिए हमारा बैटर जो है अच्छा सा तैयार हो गया है। अब हम तैयार करते हैं सांभर Instant में। सांभर बनाने के लिए मैंने दो मुट्ठी जितना अरहर की दाल ले ली है और इसको तीन से चार पानी में अच्छे से वॉश करके इसको भी 10 से 15 मिनट के लिए भीगने रख देंगे। इतने हम वेजिटेबल्स को चॉप कर लेते हैं। वेजिटेबल्स में मैंने लिया है एक लौकी, एक गाजर, आधा मूली लेंगे और आधा शिमला मिर्च और दो आलू। इस तरीके से जो भी वेजिटेबल्स आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। लौकी मैं सांभर में ज़्यादा ही ऐड करती हूँ क्योंकि लौकी हमारे यहाँ वैसे तो खाई नहीं जाती, पर सांभर में सभी लोग अच्छे से खा लेते हैं, तो इसलिए मैं लौकी ज़्यादा ऐड करती हूँ। अगर आपके बच्चे भी लौकी नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से सांभर में अच्छे से लौकी को ऐड कर दीजिए, जिससे कि बच्चों को पता भी नहीं चलेगा और बच्चे खा भी लेंगे। फिर मैंने सारी वेजिटेबल्स को अच्छे से छील लिया है इस तरीके से, और छीलने के बाद हम इनको रफली चॉप कर लेंगे। फटाफट से ही ये चॉप हो जाती हैं। थोड़ी सी हम मटर भी ऐड कर देंगे, मटर से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और वैसे भी सर्दियों में अच्छी अच्छी सी वेजिटेबल्स आती हैं, तो आप अपनी मनचाही इसमें वेजिस को ऐड कर सकते हैं, जिससे कि खाई भी जाती है और हेल्थ के लिए भी काफ़ी हेल्दी होती है। तो देखिए मैंने इस तरीके से थोड़ी सी मटर भी इसमें ऐड कर दी है। दो मुट्ठी जितनी मैंने मटर ऐड की है और सारी वेजिटेबल्स को रफली चॉप कर लिया है इस तरीके से। तो Instant में आप इस तरीके से सांभर बना सकते हैं बिना तामझाम जोड़े, और ये हेल्थ के लिए भी काफ़ी हेल्दी होता है गाइस। आप अगर ऐसे वेजिटेबल्स नहीं खा पाते हैं या बच्चे नहीं खाते हैं तो आप ये हेल्दी सा सांभर बना सकते हैं Instant में। तो सारी वेजिटेबल्स को अच्छे से हमने वॉश कर लिया है और एक कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे इस तरीके से।
और बस चार से पाँच विसल लगाकर तैयार कर लेंगे। साथ में जो हमने अरहर की दाल भिगोई थी वो भी अच्छे से फूल गई है, उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे, एक से डेढ़ चम्मच इतना। और कुकर का ढक्कन लगाकर चार से पाँच विसल लगाकर स्लो टू मीडियम फ्लेम पर तैयार कर लेंगे सांबर की सारी वेजीज को बॉईल करके। सांबर की वेजीज बॉईल होने तक हम तैयार कर लेते हैं इडली। तो इडली का बैटर भी अच्छा सा फूल गया है। स्टैंड को भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे कुकिंग ऑयल से, इस तरीके से। तो बहुत ही INSTANT में आप इस तरीके से इडली सांभर बना सकते हैं गाइस, जब भी आपका मन करे तो ये खाने में काफ़ी टेस्टी और हेल्दी होती हैं। अब हमारा जो बैटर है ना, उसमें से हम थोड़ा थोड़ा बैटर अलग निकाल लेंगे दो से तीन बैचेस में, जिससे कि इडली का जो बैटर है वो अच्छे से फर्मेट हो जाएगा। क्योंकि हम इसे एक्टिवेट करने वाले हैं, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा बैटर को अलग निकालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको और भी थोड़ा सा पतला कर लेंगे। और ये देखिए गाइस, इस कंसिस्टेंसी तक हमें इसको तैयार करना है। और बस इस तरीके से लास्ट में हम इसको एक्टिवेट करने के लिए आधा इनो का पाउच ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करके ना ग्रीस किए हुए इडली स्टैंड में इसको भर देंगे। इस प्रोसेस को आपको क्विकली करना है, तभी आपकी इडली जो है बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट फूली फूली बनकर तैयार होगी। बस फटाफट से ही आपको ये सारा बैटर जो है इडली स्टैंड में भर देना है और स्टीमर को भी पहले से ही तैयार कर लेना है। तो मैंने पानी एक गिलास डालकर स्टीमर को भी पहले से ही स्टीम होने के लिए रख दिया था। तो अच्छे स्टीम बर्तन में ही आपको फटाफट से इडली स्टैंड को रखना है, तभी आपकी इडली जो है अच्छी परफेक्ट बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने पहले से ही स्टीमर को भी तैयार किया हुआ है। इस तरीके से INSTANT में 10 से 15 मिनट में ही आप इडली बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए तो अब हम सांभर के लिए ग्रेवी तैयार करते हैं। तो मैंने चार से पाँच प्याज, चार से पाँच टमाटर, एक इंच टुकड़ा अदरक का, दो से तीन हरी मिर्च को अच्छे से रफली चॉप करके ग्राइंडर में ऐड करके ग्रेवी को तैयार कर लिया है। अब हम एक तड़का लगा लेते हैं क्योंकि हमारी जो वेजीज हैं वो भी बॉईल हो गई हैं। तो सीटी निकलने के बाद हम इनको ग्राइंड करके इसमें ऐड कर देंगे। तो मैंने दो से तीन बड़ा चम्मच देसी घी ले लिया है और इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे, गर्म कर लेंगे। साथ में ऐड कर देंगे बेसिक से मसाले जैसे कि एक छोटा चम्मच जीरा, दो छोटा चम्मच राई ऐड कर दी है, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और कलर के लिए मैंने इसमें एक से डेढ़ चम्मच देगी मिर्च पाउडर ऐड किया है, एक तेज़पत्ता, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और अच्छे से सभी मसालों को भून लेंगे एक से दो मिनट तक। सारे मसालों को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो छोटा चम्मच सांभर मसाला, जिसका कि टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है और इससे जो है सांभर एकदम अधूरा होता है। साथ में जो हमने ग्रेवी तैयार की थी टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और प्याज की, वो भी हमने ऐड कर देनी है और अच्छे से इसको भून लेना है। थोड़ा सा मिक्सी जार में मैंने पानी डालकर भी इसमें ऐड कर दिया है और बस इसको जब तक ये घी ना छोड़ दे ग्रेवी, जब तक हमें इसे पकाना है। थोड़ा सा ग्रेवी अकॉर्डिंग हमने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है। चाट मसाला एक छोटा चम्मच ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करके पका लेंगे।
10 से 15 मिनट में हमारी फूली फूली सॉफ्ट सॉफ्ट idli बनकर तैयार हो गई हैं और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से फूल गई हैं। इनको एक थोड़ा सा हल्का सा ठंडा करके ना इडली स्टैंड से निकाल लेंगे और एक कैसरोल में रख लेंगे जिससे कि ये गर्म गर्म रहेंगी। इस तरीके से मैं पहले से ही idli को बना लेती हूँ और गर्मा गर्म सांभर से गर्मा गर्म इडलियाँ सर्व करती हूँ। तो सभी को इडली सांभर मेरे हाथों का काफ़ी बढ़िया लगता है गाइस। बहुत ही परफेक्ट सी इसमें जाली आई है और आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट लग रही हैं देखने में ही। तो मैं लास्ट में आपको तोड़कर दिखाऊँगी तो आपको पता लगेगा। चलिए तो इस तरीके से मैं सारे idli के बैचेस बनाकर तैयार कर लेती हूँ और आप भी इस तरीके से इंस्टेंट में इडली सांभर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी इडली सांभर की रेसिपी कैसी लगी। और ये देखिए ग्रेवी भी हमारी कितनी अच्छे से पक रही है और अच्छे से इसमें बबल्स आ रहे हैं। इसी तरीके से अच्छे से हमें ग्रेवी को पकाना है, तभी जो है सांभर में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। और ये देखिए सारी वेजेस भी अच्छे से बॉईल हो गई हैं। इनको हम ग्राइंडर से ग्राइंड कर लेंगे या इसी तरीके से इसको मैशर से मिक्स कर सकते हैं। पर हमारे यहाँ ना बिल्कुल भी वेजेस दिखनी नहीं चाहिए, इसी तरीके से सांभर चाहिए होता है। तो मैं इस तरीके से ग्राइंडर से इसे ग्राइंड कर लेती हूँ जिससे कि वेजेस इसमें बिल्कुल नहीं दिखाई देती। अगर आपके यहाँ थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता तो आप इसे इस तरीके से ग्राइंड ना करके मैशर से मैश करके भी सांभर को तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इसमें बिल्कुल भी वेजेस नहीं दिख रही है। अगर वेजेस दिख जाती है ना किसी को भी तो हमारे यहाँ नहीं खाते कोई भी। तो मैं इस तरीके से अच्छे से इसको ग्राइंड करके इस तरीके से ग्रेवी में ऐड कर देंगे, थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको पका लेंगे। और कलर आप देख सकते हैं गाइस कितना बढ़िया आया है। इस तरीके से जब आप ग्रेवी को इंस्टेंट तैयार करके सांभर को ऐड करेंगे तो परफेक्ट सांभर आप इस तरीके से बना सकते हैं। ऊपर से हमने थोड़ा सा काला नमक भी ऐड कर दिया है। काला नमक से सांभर का काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और ये देखिए हमारा सांभर भी तैयार है और idli के सारे बैचेस भी मैंने तैयार करके रख लिए हैं। और गर्मा गर्म सांभर के साथ गर्मा गर्म idli सर्व करेंगे ना गाइस तो आपको और आपकी फैमिली को ये रेसिपी काफ़ी बढ़िया लगेगी। तो आपको मेरी idli की इंस्टेंट रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस तरीके से इडली सांभर बनाइएगा और बहुत ही परफेक्ट सी जाली आई है, आप देख सकते हैं idli में। तो आप इस तरीके से इडली सांभर बना सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से इडली सांभर बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए। फिर मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।